स्वागत है जी आप सबका Chatora Point की एक और नई वीडियो में।
भाई आज हम फूड लेकर आए Royal Restaurant Connaught Place,
मतलब आपने ना इनकी बहुत सारी वीडियोस यूट्यूब पे देख रखी होंगी, आपने डाइनिंग एक्सपीरियंस जो है उनकी वीडियो में देख लिया, टेक अवे का जो एक्सपीरियंस है वो इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं।
और कुछ पांच छह चीज़ें लेकर आए वो आपको दिखाएंगे क्या क्या चीज़ें लेकर आए, टेस्ट करेंगे और अपने एक्सपीरियंस शेयर करेंगे।
बाकी वीडियो अच्छी लगे भाई तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना यार। फटाफट जी ओपन करते हैं। और एक बात आपको बता दूं भाई, यहाँ पर जो है ना जी हाफ वाफ का कोई चक्कर नहीं है, सिंगल क्वांटिटी का चक्कर है जी बस।
मतलब हाफ प्लेट एक ही है।
हाँ मतलब हाफ लो, मतलब हाफ फुल कुछ भी नहीं है, एक ही सिंगल क्वांटिटी उन्होंने कर रखे है जी।
ठीक है।
और प्राइस वगैरह भी बताएंगे, लेकिन पहले आपको जरा जो है ना लुक दिखा देते हैं जी। ये कुछ मैंने पांच चीज़ें ली हैं, साथ में कुछ ये प्याज वगैरह है जी। और
बाकी ना पैकिंग बड़ी सिंपल है, पॉपुलर होने के हिसाब से। एटलीस्ट कैरी बैग थोड़ा सा हो सकता था।
भाई अच्छा मैं कह रहा एक ना कम निकला है।
अच्छा।
हाँ चलो भाई, हाँ पॉपुलर तो बहुत है भाई साहब, दबा के भीड़ में वहाँ पे जितनी देर रुका रहा हूँ अच्छे खासे लोग जो है अंदर जा रहे थे जी। तो पहले टेपे हटा लेते हैं जरा इसकी है भाई, टेपे हटा दिया जी। अब एक एक करके जो है ना जी ओपन करना शुरू करते हैं। 500 ml के आसपास की जी ये एक डब्बी है, हालांकि मुझे तो उससे भी थोड़ी सी जो है ना सही बताऊं तो थोड़ी सी छोटी लग रही है।
हम्म। बाकी देखते हैं कैसा स्वाद वगैरह निकलता है आज।
हाँ जी ये देखते हैं जी, ये सबसे पहले क्या चीज़ है जी, ये है जी दाल मखनी, ठीक है।
मखनी। हम्म।
अब ये उन्होंने बड़ा जोर देके जो है ना मुझे बोला कि जी ये आप पैक करवा लो जी, ये आप ले लो दाल मखनी। तो अदरक के लच्छे देख रहे हैं काफ़ी ज़्यादा हैं और 220 रुपए की जी ये दाल मखनी आई है।
अच्छा। हम्म।
और अगर कायदे से देखो ना तो डब्बी भी जो है ना वो फुल नहीं भरी हुई है।
पूरी नहीं भरी हुई। एटलीस्ट ये जो लाइन आ रही है ना, वहाँ तक तो हो सकती थी।
हाँ वहाँ तक तो बड़े आराम से हो सकती थी, क्योंकि अमाउंट भाई 220 रुपये अमाउंट कम नहीं होता है, ठीक है। बाकी माना कि रश उनके पास काफ़ी था, बहुत सारे लोग आ रहे थे। नेक्स्ट ये वो चीज़ ओपन करके देखते हैं। अब ये क्या है देखना पड़ेगा, कोफ्ता था या क्या था, ये चाप है।
चाप भी लाए?
हाँ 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 ये चाप है, ठीक है जी।
अच्छा हम मसाला चाप।
ये मसाला चाप है जी, और इसका प्राइस I think 230 240 ऐसे कुछ है। बाकी चाप के बड़े बड़े पीस है, हाँ काट दिए, टोटल दो पीस है, उनको काट दिया है, ठीक है।
दो पीस हैं। हम्म। हाफ कट है।
नेक्स्ट आ जाओ जी, ये खोलते हैं, इसमें क्या है। अब ये क्या है देखना पड़ेगा, I think भरता, ये भी 230 240 का ऐसे कुछ था, हाँ 230 का।
हम्म।
तो भाई भरता है, और इसकी क्वांटिटी तो इन्होंने और कम कर दी है, फुल भरा हुआ भी नहीं आया। और हाँ भाई भरते की और चाप की मैं आपको बता दूं, मैंने बहुत लोगों से जितनी भी वीडियोस देखी है उसमें सबसे ज़्यादा जो तारीफ़ हो रही है वो इन दोनों की ही हो रही है। और मैं सही बताऊं भाई, भूख लग रही है ना तो मुंह में थोड़ा सा पानी भी आ रहा है कि यार फटाफट जरा टेस्ट करें। खाने की
मतलब ना भरता देखना दोनों साथ में बढ़ी ना तो भरते की क्वांटिटी उससे भी कम है,
कम है, कम है। और रंगत भी जो है ना, जो भरते की भाई जो होती है वैसी नहीं है यार, थोड़ा सा लाइट कलर में लग रहा है।
वैसे नहीं है।
बाकी चलो नेक्स्ट देखते हैं जी। इसमें है जी पालक कोफ्ता। तो मैंने कहा चलो ये कुछ हमारे लिए नई है।
हम्म। और ये है जी दो सौ चालीस रुपये।
ये दो सौ चालीस रुपये का है जी, दो कोफ्ते के पीस है जी।
हम्म।
अदरक वगैरह ये कुछ लगता है ज़्यादा ही यूज़ करते हैं।
खुला डला हुआ है,
रोगन आपको नज़र आ ही रहा होगा, ठीक है। वो तो उनके बर्तनों में भी ना पंकज, जब वो मैंने थोड़ा सा उनको बोला कि भाई ज़रा दिखा सकते हो, तो उन्होंने दिखाया।
दिखा दो। हम्म।
कोफ्ता ज़रा देख लेते हैं भाई ब्रेक करके कि किस तरीके का है। ठीक है, नरम है, आराम से पनीर वगैरह डला हुआ है। I think ये घीए का जो होता है ना वो उसी टाइप का ही होगा, हल्का सा पनीर का पीस है, तो ठीक है।
हाँ उसी टाइप का है और हल्का सा पनीर डला हुआ है।
पालक कोफ्ता भाई आजकल के सीज़न की चीज़ है, तो एक वो ले आए जी। नेक्स्ट आ जाओ जी, ये था जी खोया पनीर, आई थिंक यही नाम था। और हाँ, अरे भाई पंकज, जो खुशबू आ रही ना वो इसकी आ रही है भाई।
हम्म। इसकी है। अच्छा, वाइट ग्रेवी में बना हुआ है इसलिए खोया पनीर नाम है।
हाँ, खोया पनीर है भाई वाइट ग्रेवी में, रोगन इसमें भी काफ़ी अच्छा डला हुआ है। और पनीर के पीसेस की अगर बात करो तो चार पीस है जी।
चार पीस है,
और ये इस सब्जी का जो प्राइस है ना, ढाई सौ रुपये भाई इस सब्जी का प्राइस है।
ढाई सौ रुपये। भाई मैं सही बताऊँ, लेने तो तू गया था, ठीक है।
हाँ
मैं अब इसमें ना एक्सपेक्ट बहुत कर रहा हूँ टेस्ट का, जो हमने पे किया है ना उसके हिसाब से।
नहीं, मैं खुद भाई, क्योंकि मैंने बहुत लोगों की वीडियो देखी है, दुनिया भर के यूट्यूबर्स ने वीडियो बना रखी है। एक माइनस पॉइंट जो ये लगता है भाई, अगर आप कहीं की भी वीडियो बनाते हो ना, थोड़ा सा प्राइस वगैरह मेंशन कर दिया करो, ताकि वीडियो देखने वाले को, अब अगर मैंने वीडियो में सुना होता ना कि इतना ज़्यादा प्राइस है,
हम्म। इतने रुपए तो अच्छे Restaurant से हम घर में बैठे हुए आराम से मंगवा लेते।
नहीं ऑलमोस्ट ना इतना ही प्राइस पंकज स्विगी वगैरह में भी दिख रहा था। मुझे लगा वहां जाकर ना सस्ता होगा कि भाई अगर स्विगी में ये बारह तेरह सौ रुपये का खाना आ रहा है और मैं वहां जाऊं तो मुझे लग रहा था कि शायद मुझे आठ सौ रुपये तक का मिल जाएगा।
अच्छा। हम्म। हम्म। और सबसे मेन चीज़ है देखो, प्राइस अगर पता हो ना, चाहे हम वीडियो बनाएं या कोई भी बनाए, वह हर कोई थोड़ा अफोर्ड कर सकता है।
हाँ
इतनी दूर जाए हैं, महंगा हो, वापस टाइम वेस्ट तो है ना।
बिल्कुल बिल्कुल है जी। ये पंद्रह रुपए की जी इनकी ये दो रोटियां हैं जी।
हम्म।
इसमें दो रोटी उन्होंने हमें दी है, एक थोड़ी सी जरा कॉर्नर से जरा एक्स्ट्रा जल गई है, लेकिन चलो इतना तो इग्नोर किया जा सकता है।
पंद्रह रुपए की प्लेन रोटी है।
प्लेन रोटी है। और एक मैंने लिया था जी गार्लिक नान, ये है जी पैंसठ रुपए का जी।
अच्छा।
थोड़ा सब्जियों को आगे कर दूं।
यार ये तो बेबी नान है।
हाँ ये वो भाई पैंसठ रुपए में एटलीस्ट इतने साइज का नान बड़े आराम से आता है।
पैंसठ रुपए में एटलीस्ट लार्ज नान तो दे देते, बड़े आराम से आता है।
हमने बहुत जगह से मंगवाया हुआ है
या इतने अच्छे जो फाइन डाइन Restaurant है वो भी साठ पैंसठ रुपए में दे रहे हैं।
भाई। बस यही बात है यार, क्या कह सकते हैं भाई, नाम बड़े हैं ना, असल में वीडियोस बहुत ज़्यादा लेवल में बनी हुई है, तो ऐसा चलता है थोड़ा बहुत। तो आप लोगों को भी अब बहुत जनता जो है ना बहुत समझदार हो गई है, हमें बोलने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है।
हमें बोलने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, लोगों को सब पता है कि हमें कहाँ से वीडियो देख के मंगवाना है और कहाँ से।
चलो ये आए हैं जी, दो पैकेट इन्होंने हमें दिए हैं मसाले वाले प्याज, तो हम एक ही खोलते हैं अभी फ़िलहाल।
मसाले वाला प्याज है, ठीक है।
और आपको जी हमें कमेंट करके बताना है कि आपको ये फूड जो है जिसका मैंने टोटल अमाउंट वहाँ पे पे किया है बारह सौ पचानवे रुपये, one two nine five, value for money लग रहा है कि नहीं लग रहा है, ठीक है। बाकी टेस्ट आपको बताते हैं। बारह जी फूड टेस्ट करने की और शुरुआत हम करने लगे हैं जी प्लेन रोटी के साथ में। सबसे पहले दाल मखनी, ठीक है, और बाइट टेस्ट करके आपको बताते हैं जी कि दाल मखनी का स्वाद कैसा है।
दाल मखनी,
करें भाई टेस्ट, चलो जी आ जाओ जी।
चल।
भाई साहब स्वाद मैं कह रहा हूँ टॉप लेवल का टेस्ट है यार। और मैंने ऐसी दाल मखनी ना ईमानदारी से बोल रहा हूँ भाई मैंने नहीं खाई है। अब ना ऐसा लग रहा है कि प्राइस जो है जस्टिफाई है भाई, क्योंकि ना इसके अंदर भाई साहब सब तीन फ्लेवर जो आज तक कभी दाल मखनी में नहीं आए वो इसके अंदर आ रहे हैं।
जस्टिफाई है। दाल मखनी तो स्वाद है और टाइम लगी हुई दाल मखनी है।
एक तो बटर का, ठीक है, जो कॉमन आपको पता है होता है, लेकिन बटर के साथ में दालचीनी का फ्लेवर अल्टीमेट आ रहा है, ना ओवर पावर है ना कोई ना कम है, पता चल रहा है।
हम्म
तीसरा भाई साहब जो स्मोकी फ्लेवर दाल मखनी के अंदर वो जो कोयले की महक आ रही है ना, मजा आ गया भाई।
हम्म और चौथी चीज़ मैं बताता हूँ, लास्ट में ना खा बाइट के बाद ना हल्के हल्के जो स्पाइसी मिर्ची वाले जो टेस्ट है ना वो ज़ुबान में रह रहा है।
हाँ।
पहले इतने स्पाइसी नहीं लगा, बाद में हिट हो रहा है। और दाल अच्छी है, टाइम लगा के बनाई हुई दाल मखनी।
अब गले में मिर्च जो है ना बाद में आपको थोड़ी सी महसूस होगी, पहले तो वो बटर वगैरह का फ्लेवर आता है।
हम्म क्रीमी टाइप का और ये सब चीज़ें थी, मगर हल्की सी स्पाइसी ज़रूर है।
नेक्स्ट जी हम ट्राई करने लगे हैं जी सोया चाप, ठीक है जी। थोड़ा सा उसको पहले से ब्रेक करके रख लिया है और थोड़ी सी ओए <laughs> वापस ही चल रहा है, ठीक है, टेस्ट करें, आ जाओ जी।
हाँ। भाई चाप के बारे में अगर मैं बात करूँ तो मेरे को अच्छी नहीं लगी है, सिर्फ मसाले मिर्च मसाले तीखे कर रखे हैं और कुछ खास नहीं है। ग्रेवी नॉर्मल है, इस तरीके की ग्रेवी लोग घर में भी जब प्याज वगैरह वाली बनाते हैं ना तो वैसी लग रही है।
हाँ मतलब चाप को फ्राई कर रखा है, उसके बाद जो है वो तड़का बनाया उन्होंने और उसमें जो है ना चाप डाल दी है।
हम्म।
कोई बहुत ज़्यादा स्पेशल इफेक्ट वाली बात।
जिस तरीके से इसका प्राइस है ना ढाई सौ रुपये, उस हिसाब से ये ग्रेवी मेरे को सूट नहीं करी बिल्कुल भी।
दाल बहुत कमाल की थी, मुझे लगा था उसके बाद चाप जो है ना, क्योंकि चाप की बहुत तारीफ सुनी हुई है, तो भाई सही बताए हमें तो मज़ा नहीं आया यार।
हम्म
चाप ठीक है, चाप अच्छी जो ओरिजिनल क्वालिटी होती है चाप की वो है, लेकिन ना टेस्ट नहीं आया।
ऐसा लग रहा है कि ऐसा लग रहा है कि सिर्फ मैं मिर्च मसाले वाली कोई ग्रेवी खा रहा हूँ, इसके अंदर चाप की जगह चाहे आप आलू डाल दो, कुछ मर्जी डाल दो, वही वाला हिसाब है।
हाँ, और दूसरी चीज़ ना ये है कि भाई रोटी जो है ना अब बहुत ज़्यादा हार्ड हो गई है। तो ये जो है ना पुराने ढाबों में आप जाते थे तो पूरी
हम इसलिए ना घर की बनी हुई रोटी के साथ दाल सब्जी खाते हैं ना, वही ज़्यादा सही रहता है।
वो ज़्यादा से, मैं तो देखने के लिए कि क्वालिटी कैसी है भाई।
हाँ।
नेक्स्ट जो है ना हम ट्राई करने लगे बैंगन का भरता। अब इसकी ना तारीफ बहुत सुन रखी है, ये बढ़िया नहीं निकला ना भाई, मैं सही बता रहा हूँ, क्योंकि ये अंकल के कहने पर मैंने लिया है, ठीक है।
चलो ट्राई करके देखते हैं।
<laughs> टेस्ट करते आ जाओ। ठीक है, ओके ओके, मतलब मैं दस में से अगर रेटिंग की बात करूँ तो सेवन दे दूंगा, बहुत ज़्यादा वाव नहीं है।
और मैं दूंगा, अगर रेटिंग की बात करूँ तो मैं तो सिर्फ इसको पाँच छः दूंगा। ये होमली टाइप वाला लग रहा है, कोई Restaurant लेवल वाला नहीं है।
हाँ,
इस तरीके का टेस्ट इससे बेटर अभी हमने थोड़े दिन पहले घर में भरता बनाया था, क्या खतरनाक स्मोकी फ्लेवर और वो था।
इससे बेटर। हाँ, इसमें ना यार एक्चुअली क्या है, भरते में ना एक तो वो भुनने का टेस्ट आता है, ठीक है, दूसरा उसके अंदर भाई सारा खेल है प्याज टमाटर को भुनने का।
हम्म।
आप उसको किस लेवल तक अच्छे से भूनते हो है ना, उसका सारा का सारा खेल है। जब तक आपका प्याज भूनते हुए वो ब्राउन ना हो जाए ना, ठीक है, काला नहीं ब्राउन होना चाहिए, ठीक है, और अच्छे लेवल में होना चाहिए, तब तक वो भरते के लेवल का जो फ्लेवर है ना वो नहीं आता है। यहाँ पे वो कम रह गया है। नेक्स्ट जी पालक कोफ्ता जी, इसको टेस्ट करते हैं जरा, इसका स्वाद कैसा, थोड़ी सी पालक और ले ले ऊपर। चलो जी टेस्ट करते आ जाओ। यार पहली दाल मखनी जो खाई थी ना, मुझे लगा था कि हाँ भाई वैल्यू फॉर मनी लग रहा है, ठीक है, प्राइस थोड़ा सा हमें ज़्यादा लग रहा है, लेकिन उसके बाद टेस्ट वाकई में बहुत कमाल का आ रहा है। और यहाँ पे ना माइनस पॉइंट पता है क्या हो गया है, इसके अंदर तो मिर्च मसाले अच्छे हैं, लेकिन उसके बावजूद जो नान हमने खाया ना भाई, इसमें भी नमक डला हुआ है, तो वो नमक तेज हो गया।
हम्म। और तीखा हो रहा है। दोनों चीज़ें खाने के बाद ना नमक तो जोर से ज़्यादा तेज हो गया, बाकी मिर्च मसाले सब कुछ ही तेज है।
मैं तो रूखा नान खा रहा हूँ भाई, इसके अंदर इतना ज़्यादा नमक डालने की क्या ज़रूरत थी, मैं तो ये सोच के हैरान हो रहा हूँ।
हम्म।
बाकी सही बताऊँ भाई तो हाँ एवरेज यार, मैं मतलब वो मज़ा नहीं आया जो मुझे लग रहा था कि बहुत कमाल का होगा।
ठीक है, एवरेज कहूँगा। हम्म अब तक अगर सही बताऊँ तो सबसे बेस्ट दाल मखनी लगी है।
हम्म
बाकी अब देखते हैं खोए पनीर की सब्जी कैसे निकलती है।
अब जो खोया पनीर है ना जी, वो रोटी के साथ ही टेस्ट करने लगे हैं, क्योंकि गार्लिक नान में भाई हद से ज़्यादा नमक है, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा। और ऐसा तो है नहीं कि उन्होंने एक आध पेड़ा गुना होगा, कितना वो आटा एक साथ गूंदते हैं।
ढेर होगा सही में।
तो ये अच्छा, और एक बात और भी है भाई, रोटी में नमक नहीं लगा है ना, क्योंकि आटा तो वही होता है, पेड़ा तो वही होता है, उसके ऊपर गार्लिक लगा दिया,
नहीं है इसमें, नहीं है। क्या पता कहीं गार्लिक के अंदर मिक्स करके ऊपर वो वो लगाया हो।
कुछ तो गड़बड़ है भाई। चलो अब ये वाली खोया पनीर देखते हैं जी, ये कैसा है।
अब देखते हैं खोए पनीर कैसी है।
पनीर तो आराम से टूट रहा है जी, थोड़ी सी ग्रेवी और ले लेते हैं ऊपर और टेस्ट करते हैं।
हम्म
आ जाओ तो भी ले ले, टेस्ट करते हैं जी। ओ भाई साहब, मैं कह रहा हूँ जी मज़ा आ गया यार, क्या मतलब इसके फ्लेवर निकल कर आ रहे हैं।
हम्म।
खोया पनीर अल्टीमेट है भाई, ढाई सौ रुपये इसका प्राइस है, लेकिन ना ये मैं दोबारा खा सकता हूँ, ये इतना ज़्यादा टेस्टी है भाई।
और सबसे अच्छी चीज़ मेरे को ना ये लगी कि इसके अंदर ना मसाले बैलेंस्ड है, कोई बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं।
हाँ।
नहीं तो मैंने यहाँ पे चाप खाई वो खाया तो इनके अंदर ना तेज़ मिर्च मसाले कर रखे हैं, उसमें काफ़ी अच्छा खोया वगैरह चीज़ें डली हुई हैं, चाहे पनीर मैश कर रखा है कुछ भी है, लेकिन अच्छा है, बैलेंस मसाले हैं।
बाकी आपको हमारा ये आज का रिव्यू कैसा लगा है जी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना।
और बहुत जल्द मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
और एक बात भाई, अगर कोई ऐसा वायरल और Restaurant वगैरह या कोई है जगह जहाँ का आप चाहते हो कि हम रिव्यू करें, कमेंट करके बताना।